सभी साथियों को नमस्कार। मित्रों, आज के वीडियो में मैं बतला रहा हूँ आप लोगों को विद्या दिशा योग। कैसे पता चले कि ये बच्चा किस फील्ड में जाएगा, किस फील्ड में जाने से फायदा होगा, ये बच्चा बड़ा होकर के क्या बनेगा, क्या ये डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, जज बनेगा, आईएएस बनेगा, आईपीएस बनेगा, या फिर पुलिस में जाएगा, सेना में जाएगा। आखिरकार ज्योतिष से कैसे पता चल जाता है, पहले ही कैसे प्रेडिक्शन की जा सकती है कि ये बच्चा आगे जाकर के इस विद्या में जाएगा, इस दिशा में जाएगा। तो ये बहुत ही आसानी से इस वीडियो में मैं आप लोगों को बतला रहा हूं। मैं चाहता हूं कि एटलीस्ट अपनी कुंडली, अपने बच्चों की कुंडली आप लोग खुद से देखें। विद्या दिशा योग यानी कि नाम से ही लग रहा है कि किस दिशा में विद्या की प्राप्ति होगी, किस दिशा में विद्या की प्राप्ति होगी। तो पहला जो मैंने बतलाया है, इसमें लिखा हुआ है, पहला जो सूत्र है, सेकेंड हाउस और उसके लॉर्ड पर सूर्य, राहु और शनि का अगर प्रभाव हो। मित्रों, सेकेंड हाउस जो होता है वो ये होता है, आपका लग्न चाहे कोई भी हो, चाहे उसमें एक से लेके बारह नंबर तक कुछ भी लिखा हुआ हो सकता है। तो यहां पे मैंने मेष लग्न की कुंडली एग्जाम्पल के लिए बनाई है, इसमें पहले हाउस में एक से लेकर के बारह तक कुछ भी लिखा हुआ हो सकता है। अब यहां पे ये सेकंड हाउस है, सेकंड हाउस और फोर्थ हाउस जो होता है वो विद्या का होता है, पंचम भाव जो होता है वो बुद्धि का होता है। तो सेकंड हाउस जो विद्या का है उसका जो लॉर्ड है या फिर सेकंड हाउस है, उस पर अगर सूर्य, राहु या शनि का अगर प्रभाव है तो मेडिकल फील्ड या फिर मेडिकल अलायंस या मेडिकल से संबंधित जो जॉब होती है उसमें उसको सफलता मिलेगी। एक बार आप फिर से समझ लें, मान लिया जाए यहां पे दो नंबर लिखा हुआ है, दो नंबर यानी कि इसका जो लॉर्ड है वो शुक्र है। अब अगर शुक्र पर सूर्य, राहु, शनि की दृष्टि हो, सूर्य, राहु, शनि के साथ शुक्र बैठा हुआ हो, या फिर सेकेंड हाउस पर सूर्य, राहु और शनि की दृष्टि पड़ रही हो, सामान्यतया युति और दृष्टि का फल मिलता है। तो अगर सेकेंड हाउस पर सूर्य, राहु, शनि की दृष्टि हो, सेकेंड हाउस के लॉर्ड अगर सूर्य, राहु, शनि के साथ हैं, तो ये एक मेडिकल फील्ड का इंडिकेशन देता है। इससे होगा क्या कि बच्चे के अंदर खुद से जागृति आती है और जिस फील्ड में जब जाना होता है तो बच्चे की रुचि भी वैसी ही हो जाती है। और मेडिकल फील्ड का जो उसमें जब प्रबल योग रहेगा तो एमबीबीएस मिलेगा, नहीं तो एट लीस्ट इतना जरूर होगा कि मेडिकल से संबंधित जो भी डिग्रियां होती हैं उसमें किसी न किसी रूप में उसको सफलता जरूर मिलेगी। सेकंड में बतला रहा हूं, बहुत आसान था यह भी कि सूर्य, राहु, शनि का अगर प्रभाव सेकंड हाउस या सेकंड हाउस के लॉर्ड पर हो तो मेडिकल योग बनता है। सेकंड, सेकंड हाउस और उसके लॉर्ड पर शनि और मंगल का प्रभाव हो। मित्रों, दूसरा भाव जो होता है वो विद्या का ही होता है। तो दूसरे भाव पर या दूसरे भाव के स्वामी पर, लॉर्ड पर शनि और मंगल का अगर प्रभाव है, यानी कि मान लिया जाए ये कोई भी यहाँ पर नंबर है, इस पर अगर शनि और मंगल की अगर दृष्टि पड़ती है, शनि और मंगल की अगर दृष्टि पड़ती है, चाहे तो आप लोग सुभाष चंद्र बोस जी की कुंडली भी देख सकते हैं, यानी कि उनकी कुंडली में भी इस तरीके का योग है। वो बहुत एक साहसिक काम में वो थे, बहुत बड़े, इन्होंने एक फौज भी बनाई, आजाद हिंद फौज बनाई, जो भी हो, अगर सेकेंड हाउस और सेकेंड हाउस के लॉर्ड पर अगर शनि और मंगल का प्रभाव होगा, शनि और मंगल का प्रभाव कैसे होगा? या तो सेकंड हाउस में शनि और मंगल बैठे हों, या फिर एट हाउस में शनि और मंगल बैठे हों, या फिर शनि बैठा हो एट में और मंगल बैठे हों इलेवेंथ में, तो शनि और मंगल दोनों की दृष्टि पड़ रही है सेकेंड हाउस पर, या फिर सेकेंड हाउस के लॉर्ड या तो शनि और मंगल के साथ हैं या फिर शनि और मंगल से दृष्ट हैं, तो क्या होगा? ये साहसिक कार्य करवाता है। साहसिक कार्य में पुलिस की नौकरी, military, pilot, railway, commando, police, navy, air force, जो भी जिसमें अदम्य साहस की आवश्यकता होती है, उस तरीके का जो जॉब होगा वो जॉब मिलती है। इसके बाद कानून और शिक्षा क्षेत्र के बारे में, सेकेंड हाउस और उसके लॉर्ड पर अगर बृहस्पति, बुध और शुक्र का प्रभाव होगा, यानी कि फिर यहीं पे आ जाते हैं, कोई सा भी लग्न हो, सेकेंड हाउस आपको देखना है, और सेकेंड हाउस पर अगर बृहस्पति, बुध या शुक्र का प्रभाव, प्रभाव कैसे होता है? या तो युति का होता है या दृष्टि का होता है या फिर नक्षत्र का होता है। तो नक्षत्र इतना जल्दी तो समझ में आपको नहीं आएगा, लेकिन युति और दृष्टि आपको इमीडिएट समझ में आ जाएगी। तो अगर बुध, बृहस्पति, शुक्र तीनों सेकंड हाउस को देख रहे हैं, या फिर सेकंड हाउस का लॉर्ड बुध, बृहस्पति या शुक्र के साथ किसी भी भाव में बैठा हुआ है, तो इसमें क्या होगा? कानूनी शिक्षा या फिर टीचर बनने का योग, ये सारी चीजें निकल के आती हैं। साथ ही साथ अगर बृहस्पति और बुध की युति कहीं पर है और बृहस्पति और मंगल का संबंध है, तो भी शिक्षा क्षेत्र में अभ्युन्नति होती है और उसी में जॉब लगती है। अब बात यह आती है कि बड़ा होने के बाद जो बच्चा है या फिर कोई बड़े भी हैं तो उनको नौकरी में ज्यादा सफलता मिलेगी या फिर business में। इसको निकालने का भी बहुत आसान सा तरीका बतला रहा हूं मैं आपको, जो कि बिल्कुल वेरीफाइड है और वेल टेस्टेड है, लोगों की कुंडलियों में मिलता है, और ये जो सूत्र हैं ये हंड्रेड परसेंट सटीक होते हैं। नौकरी या business, अगर आपका छठा भाव, ये छठा भाव है, यहां से एक से शुरू करेंगे, एक दो तीन चार पांच छह, तो अगर छठा भाव अगर आपका छठा भाव या छठे भाव का लॉर्ड, यानी कि सिक्स्थ हाउस या फिर सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड, और ये होता है आपका टेंथ हाउस, टेंथ हाउस या फिर टेंथ हाउस का लॉर्ड, ये दोनों अगर आपके स्ट्रांग हैं, मजबूत हैं, बलवान हैं, उच्च हैं, 10 से 20 अंश पर हैं, शुभ नक्षत्र में हैं, शुभ ग्रहों से दृष्ट हैं, या फिर छठे और दसवें भाव में दोनों में संबंध बने, या तो युति संबंध बने या फिर दृष्टि संबंध बने, तो इसमें नौकरी का योग होता है। और एक अच्छी नौकरी, प्रशासनिक नौकरी, ऐसी नौकरी जिसमें आपको प्रसन्नता होगी, आप प्रसन्न रहेंगे, वो नौकरी आपको मिल जाती है। अब आ जाता है business. कौन करेगा business, किसकी कुंडली में business का योग बहुत ही ज्यादा रहता है, जिसकी वजह से वो बहुत आगे से आगे ही आगे बढ़ता रहता है। तो इसके पीछे भी कुंडली के अंदर रहता है और ये सारी चीजें जन्मकालीन ही निर्धारित हो जाती हैं। अगर सेवेंथ हाउस ये होता है, सेवेंथ हाउस और टेंथ हाउस ये होता है, तो अगर seventh house, tenth house, tenth house lord या सेवेंथ हाउस लॉर्ड, यानी कि नौकरी में छठे और दसवें के बीच में बतलाया गया था, और business के लिए सातवें और दसवें भाव में संबंध, दोनों के लॉर्ड में संबंध, दोनों का जो घर है यानी कि सातवां घर और दसवां घर अगर स्ट्रांग है, दोनों के जो लॉर्ड हैं अगर वो स्ट्रांग है और दोनों में संबंध है, तो business में बहुत ज्यादा सफलता मिलती है। और business का कारक प्लेनेट बुध भी बहुत ही ज्यादा मजबूत होना चाहिए। कोई भी प्लेनेट स्ट्रांग कब होता है? जब वो अपनी उच्च अवस्था में रहता है, जब वो किसी शुभ ग्रह से दृष्ट रहता है, जब वो किसी शुभ ग्रह के साथ रहता है, जब वो किसी शुभ ग्रह के नक्षत्र में रहता है, या फिर वो केंद्र या त्रिकोण में रहता है। तो ऐसी परिस्थिति अगर बनती है तो हम कहते हैं कि वो जो प्लेनेट है वो स्ट्रांग है। तो इस तरीके से मैंने बतला दिया आप लोगों को कि अगर सेकेंड हाउस और सेकेंड हाउस के लॉर्ड पर सूर्य, राहु, शनि का अगर प्रभाव होता है तो मेडिकल लाइन, सेकेंड हाउस और सेकेंड हाउस के लॉर्ड पर अगर शनि और मंगल का प्रभाव हो तो मिलिट्री में pilot, railway, commando, police, navy, air force या जो कोई ऐसी नौकरी जिसमें अदम्य साहस की आवश्यकता होती है वो नौकरी मिलती है। सेकेंड हाउस और उसके लॉर्ड पर अगर बृहस्पति, बुध और शुक्र का प्रभाव हो तो कानून और शिक्षा क्षेत्र में सफलता मिलती है। और अगर छठे और दसवें भाव के बीच में संबंध हो, दोनों ही स्ट्रांग हो और उनके लॉर्ड भी आपस में संबंध रखते हो और दोनों ही स्ट्रांग हो तो एक अच्छी नौकरी मिलती है। और अगर सेवेंथ और टेंथ हाउस में अगर रिलेशन बना हुआ है, सेवेंथ हाउस का लॉर्ड और टेंथ हाउस का लॉर्ड बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग है, सेवेंथ हाउस भी स्ट्रांग है, टेंथ हाउस भी स्ट्रांग है, साथ ही साथ बुध भी स्ट्रांग है, तो business में बहुत बड़ी सफलता मिलती है। इसके साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूं। मित्रों, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करते रहें। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।